टाइम ट्वंटीफोर न्यूज जस्पास सच दिखाने का बयान का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया अरशनमातर मुझे मैसेश कर दिखाने के लिए लुटाजीदे और मैसेश करते थे मैं नहीं अब विरोद किया मेरा रिलेशनशिप स्टेटस कूछते थे लुटे थे और रूम पर आने के लिए लुटे थे जाए बगला के लिए इन्वाइट कर ने कर दे लिए और बहुत उल्टसीदा बोलते थे मुझे, कि मेरे इमोशन्स वगेरा तुमने अप्राइंड कर दिये, तुमने नो क्यों गोल दिया, मत्तब फ्रेंडशिप के लिए बोलते थे मुझे, तो जब मैं नमबर ब्लॉक कर दिते थे तो वो मुझे फॉन करके धंगा देते, कहते ह अब्लॉक कैसे किया, तो फिर कहते हैं, नमबर अंब्लॉक करो, धंगा देते मुझे, उल्टसीदी धंगया देते थे, उन्होंने बहुत पार उल्टसीदी पाते की, डबल मीनिंग बात करते थे, उससे बहुते थे थे, अगर तयारी करनी पीचिस की, तो मेरे रून पे आ पाल मन्शी और इंदोरों ने मिल के मेरे साथ, मुझे जूटा एजाम लगाया, तसकरा गेरा मेरा फडजी और मुझे मांजिक रूप से प्रताड़त करते थे, और जाती वादी शोचन होता है हमारे थाने में बहुत जादा, मुन्शी और इस्पेक्टर दुर्गेश मिश जाती वादी शोचन करते हैं, जाती वादी बात करते हैं और गाले देते हैं एक वीडियो कुछ देर पहले अभी हमको प्राप्त हुआ है, लगबग एक घंटे पहले और उसमें एक महिला रक्षी है जो थाना ककोल पे तैनात है, महिला रक्षी का कहना है कि उसके साथ इंस्पेक्टर ककोल चैटिंग करते थे और आपति जिनक तरीके से उसके साथ पे देहाद को सुपी है और बारा घंटे में उसे आख्या मांगी है जो जाज के लिए जावे चुके हैं, इस प्रकड़न में जाज के बाद जो भी तक्ति मिलते हैं तरदमसार कारवाईक में सुरिशित की जाएगा वही मामला संग्यान में आने पर बुलंद शेर एस एस पी संतोष कुमार सिंग ने आरोपी इंस्पेक्टर के खिलाफ एस पी देहाद को जात सौपते हुए पूरे मामले में 24 घंटे में आख्या मांगी है एडिटर इनचीफ इकबाल सेफी के साथ हामिस सेफी टाइम 24 न्यूज